प्यारे साथियों, आज हम लोग पैरा ओलंपिक खेल दो हज़ार चौबीस पैरा ओलंपिक गेम्स को हम लोग जो है पढ़ेंगे, इसको याद करने की कोशिश करेंगे। इससे पहले अभी आप लोगों ने देखा है कि हमारे ओलंपिक गेम्स जो हैं वो कंप्लीट हो गए हैं और ओलंपिक गेम्स जो छब्बीस जुलाई से ग्यारह अगस्त तक चले थे, जिसमें भारत की रैंक सेवेंटी फर्स्ट थी और पहले नंबर पर यू एस ए था, दूसरे पे चाइना, तीसरे पे जापान, चौथे पर ऑस्ट्रेलिया और पांचवें पर फ्रांस था। भारत ने पांच मेडल जीत छः मेडल जीते हैं, जिसमें पांच ब्रॉन्ज हैं, एक सिल्वर मेडल है। ये आप लोग पढ़ चुके हैं। और हमारी ओवरऑल जो पोजीशन है वो वर्ल्ड में रैंकिंग जो है वो सेवेंटी वन है। इसी क्रम में आ, पैरा ओलंपिक गेम्स होते हैं। पैरा ओलंपिक्स यानी ऐसे खेल जिसमें केवल विकलांग या हैंडीकैप्ड लोग या जिन्हें दिव्यांग कहते हैं भारत में, वो लोग इसमें भाग लेते हैं, वो प्लेयर भाग लेते हैं। वो किसी न किसी तरह से जो है विकलांग होते हैं, किसी का हाथ नहीं है, किसी का पैर नहीं है, किसी की आँख नहीं है या फिर किसी कोई बॉडी का ऑर्गन्स नहीं है। उन सब की कैटेगरी होती है और कैटेगरी के हिसाब से उनका क्वालिफ क्वालिफाइड होते हैं वो, और अपनी अपनी विभिन्न कैटेगरी में भाग लेते हैं। तो चलिए आज के इस लेक्चर में हम लोग पैरालंपिक दो हज़ार चौबीस को हम लोग जो हैं वो देखेंगे। जनरल तौर पर मैं आप लोगों को बता दूं, जहां पर ओलंपिक गेम्स होते हैं वहीं पर उसके बाद ही पैरा ओलंपिक का आयोजन किया जाता है और इसका आयोजन भी International Olympic Committee International Olympic Committee के द्वारा ही इसका जो है रेगुलेट या रेगुलेशन जो है इनका किए जाते हैं। ठीक है, तो चलिए इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग पढ़ लेते हैं। ठीक है, पैरालंपिक गेम्स की अगर हम बात करें तो ये जो गेम्स हैं आप लोगों के, ये सत्रहवां एडमिशन एडिशन है इनका और ये हो रहे हैं इस बार पेरिस पेरिस के फ्रांस में, मतलब फ्रांस कंट्री है, पेरिस कैपिटल है। और ये जो चलेंगे आप लोगों के, ये चलेंगे ट्वेंटी एट्थ अगस्त से ट्वेंटी एट्थ ऑफ अगस्त से लेकर आठ सितंबर तक, ये जो है दो हज़ार चौबीस तक आपके गेम्स चलेंगे। ठीक है, इस इस गेम्स की बात करें आप लोगों की तो ये गेम्स जो हैं हर देश की तरफ से जब इस गेम की ओपनिंग सेरेमनी होती है तो एक महिला एक पुरुष को जो है अपने कंट्री को फ्लैग करना होता है, होस्ट करना होता है जब ओपनिंग सेरेमनी होती है। तो इसमें भारत के दो प्लेयर को ये जिम्मेदारी दी गई, नंबर एक, नंबर दो, वो हैं सुमित अंतिल। पहले हैं कौन से? सुमित अंतिल, ये जुवेनिल थ्रो प्लेयर हैं, जैसे नीरज चोपड़ा हैं, सुमित अंतिल हैं। और दूसरा है आपके भाग्यश्री, भाग्यश्री जाधव, ये जो है साठ फुटर प्लेयर है। ठीक है, यहाँ पे लिख लेना साठ फुटर प्लेयर हैं और ये भाला फेंक। क्लियर। इस गेम की अगर हम बात करें तो इस गेम में जो है भारत की तरफ से अगर हम देखेंगे तो भारत में इसमें चौरासी एथलीट्स, अगर हम भारत के कॉन्टेस्ट से इसको पढ़ेंगे, इंडिया के कॉन्टेस्ट से इसको देखेंगे तो हम लोग चौरासी खिलाड़ी इसमें भाग ले रहे हैं भारत के, जबकि ओलंपिक्स में कितने लिया था? एक सौ सत्रह, एक सौ सत्रह। और इन एक इन चौरासी में बत्तीस वुमेन प्लेयर हैं, वुमेन खिलाड़ी हैं। ये आप लोगों को ध्यान में रख रहे हैं, which is very very important. ठीक है, क्लियर। इसके साथ साथ अगर हम बात करें अब तक भारत पैरा ओलंपिक में भारत की तरफ से सबसे बड़ा ये दल है जो पैरा ओलंपिक में पार्टिसिपेट कर रहा है। क्लियर है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। ये जो चौरासी खिलाड़ी हैं ये डिफरेंट टाइप के बारह खेलों में भाग लेंगे। कितने? बारह खेलों में भाग लेंगे। कितने? भारत के चौरासी खिलाड़ी। ठीक है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। और वैसे अगर टोटल बात करें, टोटल कितने गेम्स आयोजित होंगे? टोटल गेम्स हैं thirty two, sorry twenty two, twenty two types of games conduct होंगे पेरिस में, पैरा ओलंपिक्स में। और भारत कितने में भाग ले रहा है? बारह। मतलब हमारे पास दस खेल ऐसे हैं जिनमें हम लोग भाग ही नहीं लेंगे, जिनमें हम पार्टिसिपेट ही नहीं कर सकते, because we can't qualify. अब अगर हम बात करें इसमें तो ये जो खेल हैं, मतलब अगर इन खेलों की बात करें हम लोग, तो जो एथलीट्स हैं ये डिफरेंट टाइप की कैटेगरी में जो है भाग लेंगे। भारत की तरफ से सबसे पहले भारत की तरफ से सबसे पहले उन्नीस सौ बहत्तर में सबसे पहले उन्नीस सौ बहत्तर में जो है मुरलीकांत पेटेकर, आप लोग नोट करेंगे, मुरलीकांत पेटेकर ने जो है वो पैरा ओलंपिक्स में मेडल जीता था, और वो भी कौन सा? गोल्ड मेडल जीता था।
gold medal. ये आप लोग याद रखेंगे। ये हिडनबर्ग में आयोजित हुआ था, हिडलबर्ग में आयोजित जो है ये किया गया था, ठीक है। इसके साथ साथ आप लोगों को यहाँ पर एक चीज़ और याद रखनी है, जो अभी टोक्यो पैरा ओलंपिक हुए थे, टोक्यो पैरा ओलंपिक हुए थे, ये हुए थे दो हज़ार बीस के थे, बट इक्कीस में आयोजन हुआ था इनका, और इसमें भारत की अच्छी खासी मेडल भारत ने जीते थे। इसको हम लोग जो हैं थोड़ा सा देखेंगे। भारत ने अगर हम बात करें इस टोक्यो ओलंपिक में, जो भारत ने ये टोक्यो ओलंपिक हुआ था, ठीक है, तो इसमें भारत ने टोटल टोटल की बात करें तो आ, टोटल मेडल जो जीते थे टोक्यो पैरा ओलंपिक में उन्नीस मेडल जीते थे, टोटल उन्नीस मेडल थे। इन उन्नीस में पांच गोल्ड थे, आपके आठ रजत थे सिल्वर, और बाकी आपके बचे छः वो थे ब्रॉन्ज मेडल। ये कहाँ की बात है? टोक्यो पैरा ओलंपिक्स गेम की, ठीक है। ये आप लोग जो हैं प्लीज़ ध्यान रखेंगे सारे बच्चे, ठीक है। और इसका जो मस्कट है, मतलब इसका जो मस्कट है वो आप लोग याद रखेंगे, उसका नाम है फ्रिज, ठीक है। फ्रीजियन या फ्रिज दोनों का सेम है, तो ये भी आप लोग याद रखेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। एक प्रकार की ये टोपी होती है, फ्रीजियन टोपी भी लिख सकते हैं इसको, फ्रीजियन टोपी, जो फ्रांस के कल्चर, आज़ादी और स्वतंत्रता के बारे में बताती है फ्रांस के, ठीक है। और ये जो टोपी है फ्रांस की आज़ादी के बारे में बताती है, ये आप लोग जो है ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो ये हम लोगों ने पढ़ा, अब इसका रिजल्ट आने बाकी है, अब स्टार्ट हो जाएगा गेम्स। हम लोगों ने इसके बारे में पढ़ा और देखा। ये था आप लोगों का पैरा ओलंपिक से रिलेटेड कुछ इम्पोर्टेंट बातें। I hope आप लोगों ने नोट कर ली होंगी।